दोना, प्लीज तो क्या पंडेत जी दादा जी के स्विगी सर्विस है ऐसे ही समझ लो तुम पंडेती को रोज खाना क्यों नहीं खिलाती क्यूंकि भगवान जी के खर बहुत सारे लोग है न अब अगर पंडेती सिर्फ हमारे दादा जी के लिए खाना खाएंगे तो फिर दूसरों के और वाच मैन के साथ मंदिर जाओ और पंडित जी को खाना खिला के वापस आजाओ ठीक है लेकिन अभी तो मेरे फेवरेट शो आने वाल है बिटा प्लीज देखो पापा संगपपूर गये मुझे भी जल्दी हॉस्पिटल पहुंचना है तुम्हारे लिए आलो पुरी जाएगा ओफ मैचिक आलू पुरी बट्रेश चिकन बन जाएगा हां मुझे तो जरूर देख मैं एक यह एक सो एक रुपए पंड़ जी को दे दिना पंड़ जी को खाना काने के पैसे मिलते हैं यह दक्षिना है खुशी-खुशी दे रहे हम मुझे खाना खाने के देक्ष बाखने के चाहने कां। पंड़ जीप पंड़ जी पंड़ जी पंड़ जी अल्ला के नाम पे दे दो अल्ला के नाम पे दे बाबा अल्ला के नाम पे दे दे बहुत भूका हूँ मैं दो दिन से कुछ खाया नहीं हूँ बच्चा अल्ला के नाम पे दे दे कुछ मैं क्या है खाना खाना दो दिन से कुछ खाया नहीं दे दे बेटा मेरे दाज़ जी ने एक साल से कुछ नहीं खाया एक आइडिया दू आप पंड़त बंडियों लोग आपको खाना भी खिलाएंगे और दक्षिना भी देंगे फिर आपको भीक नहीं मांगने पड़ेगे आइडिया नहीं खाना चाहिए खाना इसे दर कोई दूसरा मंदिर है कि मंदिर उधार है और मस्जीट उधार लेकिन मंदर तो बंदर भुभराण के नाम पर देदे कुछ। बगवान के नाम पे देदे, बगवान के नाम पे देदे कुछ आप पंडित जी हो ना? नहीं बेटा, मैं पंडित नहीं हूँ लगता है आप गलत जगह आ गया हो यह गलत जगह है? नहीं जगह तो सही है, आप गलती से आ गया हो मंदिर अगली वाली गली में है यह क्या है फिर? यह मस्जिद है, अल्ला का दर्बार है यहां क्या होता है? जैसे मंदिर में आप भगवान की पूजा करते हो, वैसे ही मस्जिद में अल्ला की इबादत करते हैं. आप कान हो? मैं यहां का मौलवी हूँ. मौलवी मतलब? जैसे मंदिर में पंडित होते हैं, वैसे मस्जिद में मौलवी होते हैं. तो आप दोनों सेम हो? आज मेरे दादाजी की बोरसी है, आप प्लीज ए खाना का लीजी मैं क्यो? क्योंकि आप मस्जित के पंडेत हो ना नहीं बेटा, ये खाना मेरे लिए नहीं है पता है, ये खाना दादाजी के लिए आप ये खाना इधर खाओगे, उन्हें वाब बटर चिकन मिलेगा, उन्होंने एक साल से कुछ नहीं खाया, आप प्लीज ये खाना खालीजे, बेटा तुम मंदिर क्यों नहीं चले जाते, मैं गया था, मैंने बहुत धूंडा, मैं कोई भी नहीं था, बेटा जो काम पंडित कर सकता है, वो मौलवी नहीं कर सकता, अभी आप इने तो कहा, कि आप दोनों सेम हो, खाना ही तो खाना है, इसमें लड़ो भी है, अर्याब आप समझ क्यों नहीं रहे हो, पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग है, आप अल्ला के नाम पे खा सकते हैं, फर्स करो मैंने खा लिए, फिर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो, अब क्या पंडित जी से कम पावरफुल हो, तुम्हारा काम मंदिर में हो सकता, यहां नहीं, क्यों, मंदर और मस्जित में क्या फर्क है, तुम किस भगवान को मानते हो, शेव जी, तो शेव जी की पूजा करने के है, तुम ॡश हो लिए लिए अनुमान मंदिर आप नहीं ना यही है, नहीं फर्क भगवान और अल्ला में हैं, लिकन मॉम्मान किय सै, कि तुम्हार में मे कावगवान से महं है, वैसे, अलला कितने आ, वय तो एकी कि वैट तो आप इतनी शौर के सो कि बावनन और अलpm जैसे मेरा नाम राहुल है, मम्य मेरे को टिक को बलाती है, पापा मेरे को रॉकी बलाते है, मेरे दोस में को राहु बलाते है, लेकिन हूतों में ही की राहुल, वैसे ही शिवजी, अल्ला, हनुमान, सब सेमी है, लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते हैं, अल्ला सिर्फ में मिलते आई अल्ला तो सारे जहान में मिलते इस सड़क पे उर्मॉल में हां सबजी बजार में हां मंदर में भी हां भाया तो फिर मजुद मैं भवान क्योंने मिल सकते एघ अगर मैं अल्ला से कुछ मांगना चाहूँ क्या वो मेरी बात सुनेंगे बिल्कुल, बिल्कुल सुनेगे तो अगर अल्ला मेरी बात सुनने को तैयार है तो आप क्यों नहीं सुन रहे हैं? काउन सा लड़ू है? मेरे दालदाजी भी हम इसे लड़ू से इशोड़ करते जी सब को सम्मति नहीं होगा और ये दक्षना नहीं बेटा ये किसे घरीब को दे देना ओके बाए उम्र जहनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जब होली आखों में दिखाई कोशनी भरे दिलों में नांधेरों का दिशा हो हर मजर में बशर में मौला तेरा ही दुमा हो पिश्मर अर्मा तेरो हो हलो हाँ पूजा मैं पंद्रा बीस मिनिट लेट हो जाओंगी तुम पेशन को सलाइन चड़ा दो मैं अभी आती हूँ पंडिक जी ने क्या कहा बिस्मिल्ला एर रह्मान निर्रहीम राहूल तुम कहां गये थे दाजाजी को खाना के लाने बाशन को खाना प्लाइब अर्मा तुम प्लाइब लें जी आती हो जी तुम झाल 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 झाल